पात विकास के गड़ की पिछले चार वर्षों में भूपेश सरकार ने चत्तीस गड़ के सरवागीन विकास की दिशा में कई महत्पपून कारी किये हैं एक ओर जहां चत्तीस गड़िया संस्कती और परंपराओं को नव छितिज मिल रहा है तो वहीं दूसरी ओर शिक्षा और लगू उपक्रमों में हो रहे नवाचारों से चत्तीस गड़ के बौद धिक वा आर्थिक विकास की रहा प्रशस्त हुई है नए उपक्रमों के चलते नूतन रोजगारों का भी स्रजन हो रहा है देखिए इस रिपोर्ट में ग्रामीन आजीवी का मिशन के तहट ग्राम साक्रा में दुर्ग सिरे का पहला आजीवी का केंडर स्थापित किया गया पर अब यहां तेजी से काम हो रहा है साक्रा में बड़े पैमाने पर हरबल, गुलाल और अस्ट गंद का उत्पादन हो रहा है इस हरबल, गुलाल का निर्यात अने देशों में भी किया जा रहा है 15 एकर शेतर में फैले इस विशाल कैंपस में साक्रा और नजदी की गाउं की स्वासाहयता समू की महिलाए तो अब यहां क्या है, हम लोग को पैसा मिल जाता है अपने खर्शिक लिए, हाथ में पैसा रहेगा तो और भी अच्छा लगता है अपने अपनी खुद बढ़ ही है, तो आगे बढ़ हैं हम सब दिदी लोग, हमारे गाउं के सब लोग इतना मेहना है तब ही तो यहां रीपा भी स्टार्ट हो गया है, तो प्रोग्रेस में है, यहां का काम भी बहुँच जाता है साक्रा में रीपा योचना के अंतरगत गार्मेंट मैनुफेक्ट्रिंग यूनिट, प्रेंटिंग एवं स्टेशनरी यूनिट, पीटी जार एवं पीटी बॉटल, मिल्क प्रोसेसिंग यूनिट जैसे कई उपक्रम इस्थापित किये गए है स्वासाहयता सम्मू की महिलाओं ने प्रदेश के मुख्या के प्रती आभार व्यक्ति किया देली मतलब यहां आते हैं रोजी मजदूरी के लिए बाहर जाते थे जो वो घर बनाने वाले मजदूरी तो उतने उतना डेर साओ या यह साओ रुपए तो उतना नहीं हो पाता थो अभी यहां दोस हो है तो कुछ घर खर्च हो जाता है सर और कुछ बच्चों की यह बज़ भी जाता है मैं यह भी कहूंगी बहुत बहुत धन्यवाद मानिया भुपेश बगेली का और स्रीगर नेसर कंपनी का जिन्होंने हमें इतना अच्छा च्छाओ में काम दिया ग्रामीन आजीवीका मिशन प्रदेश के ग्रामीनों के लिए रोजकार मूलक योजना है जिसके माध्यम से राजी के ग्रामीन इलाकु में विभने प्रकार की रोजकार और आजीवीका के नए साधनों का स्रजन किया जा रहा है प्योरो रिपोर्ट आईनेच 24-7